आप देख रहे हैं समाचार एजेंसी आफ इंडिया में साइन नियून हिंदू कैलेंडर के अनुसार नौमवे माह को मार्गशीर्ष माह के नाम से जाना जाता है वैसे सनातन धर्म या हिंदू धर्म के पंचांग में बारह माहों को चैत्र, वैशाक, जेश्ट, आशाल, श्रावन, भादरपद, आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पोश, माग, फालगुन के नाम से जाना जाता है इसमें हिंदू धर्म में चैत्र महीने से साल की शुरुआत होती है शास्त्रों के अनुसार मार्गशीर्ष महीने का संबंध मृक्शिरा नक्षत्र से भी है इसी नक्षत्र के कारण इस माह का नाम मार्गशीर्ष माह पर हिंदू कैलेंडर के अनुसार कार्थिक माह के बाद मार्गशीर्ष माह की शुरुआत होती है जो नवा महीना माना गया है पुरानों में इस माह की महीमा का वर्नन मिलता है अगर आप भगवान विश्णु जी एवं भगवान श्री कृष्ण जी की अराधना करते है और अगर आप विश्णु जी एवं भगवान कृष्ण जी के भगते है तो कमेंड बाक्स में जे विश्णु देवा, जे श्री कृष्ण, हरियोम तत्सत, ओम नमो भगवते वासु प्रियत्थ, एक बार अंजाने में ही उन्होंने एक श्रवनकुमार नामक ब्रामहन का आखेट में वद कर दिये, उस ब्रामहन के अंधे माबाप ने राजा को शाप दिया, कि जिस प्रकार हम लोग पुत्रशोक में मरं रहे हैं, उसी भांती तुम्हारा भी पुत्रशोक में मरन होगा इससे राजा को बहुत चिंता हुई उन्होंने पुत्रेष्टी यग्य कराए फल्स्वरूप जगदीश्वर ने राम रूप में अफ्तार लिया वहीं भगवती लक्ष्मी भी माता जानकी के रूप में अफ्तरित हुई पिता की आग्या पाकर भगवान राम सीता और लक्ष्मन सहित वन को गए जहां उन्होंने खर्दूशन आदी अनेक राक्षस वराक्षसियों का वद किये इससे क्रोधित होकर रावन ने सीता जी का अफ़रन कर लिये सीता जी की खोज में भगवान राम ने पंच्वटी का त्याग कर दिया और रिश्यमूग परवत पर पहुचकर सुग्रीव के साथ मैत्री की ततपश्चात सीता जी की खोज में हनुमान जी आदी वानर ततपर हूँ ढूंडते ढूंडते वानरों ने गिद्धराज संपाती को देख इन वानरों को देख कर संपाती ने पूछा कि कौन हो इस वन में कैसे आये हो तुम्हें किसने भेजा है यहाँ पर तुम्हारा आना किस प्रकार हुआ है संपाती की बात सुनकर वानरों ने उत्तर दिया कि भगवान विश्नु के अफ़तार दशरत नंदन भगवान श्री राम जी माता सीता जी और लक्षमन जी के साथ दंड कवन में आये है वहाँ पर भगवान श्री राम जी की पत्मी सीता जी का अप्रहें कर लिया गया है हे मित्र इस बात को हम लोग नहीं जानते कि सीता कहा है उनकी बात सुनकर संपाती ने कहा कि तुम सब राम चंदर के सेवक होने के नाते हमारे मित्रों जानकी माता जी का जिसने हरंग किया है और वह जिस थान पर है वह मुझे मालूम है सीता जी के लिए मेरा छोटा भाई जटायू अपने प्रान गवा चुका है यहां से थोड़ी ही दूर पर समुद्र है और समुद्र के उस पार राक्षस नगरी है वहां अशोक के पेड़ के नीचे माता सीता जी बैठी हुई है रावन द्वारा अपहरित माता सीता जी अभी भी मुझे दिखाई दे रही है मैं आप से सत्ते कह रहा हूँ कि सभी वानरों में हनुमान जी अत्यंत पराक्रम शाली है आत उन्हें वहां जाना चाही केवल हनुमान जी ही अपने पराक्रम से समुद्र लान सकते है अन्य कोई भी इस कारे में समर्थ नहीं है संपाती की बात सुनकर हनुमान जी ने पूछा कि है संपाती इस विशाल समुद्र को एं किस प्रकार पार कर सकता हूँ जब हमारे सब वानर उस पार जाने में असमर्थ है तो मैं ही अकेला कैसे पार जा सकता हूँ हनुमान जी की बात सुनकर संपाती ने उत्तर दिया कि है मित्र आप संकत नाशक गनेश चतुर्थी का व्रत कीजी उस व्रत के प्रभाव से आप समुद्र को क्षन भर में पार कर लेंगे संपाती के आदेश से संकत चतुर्थी के उत्तम व्रत को हनुमान जी ने किया हे देवी इसके प्रभाव से हनुमान जी क्षन भर में समुद्र को लांग गए इस लोक में इसके सामान सुख दायक कोई दूसरा वरत नहीं है वहीं भगवान श्री कृष्ण जी कहते है कि महाराज युधिष्ठर आप भी इस वरत को कीजी इस वरत के प्रभाव से आपक्षनभर में अपने शत्रों को जीत कर संपूर्ण राजे के अधिकारी बनेंगे भगवान कृष्ण का वचन सुनकर युधिष्ठर ने गनेश चतुर्थी का वरत किया इस व्रत के प्रभाव सेवे अपने शत्रूओं को जीत कर राजे के अधिकारी बंगप। इस व्रत का संकल्प करें एवं मंत्र का जाब कीजिए मम सर्वकर्म सिध्धे सिध्धी विनायक पूजन्मंकरिशे अब कलश में जल भरकर उसमें थोड़ा गंगा जल मिलाए कलश में दूरवा चिलहर पैसे या सिक्के साबुत हल्दी रखे उसके बाद लाल कपड़े से पर गनेश जी की प्रतिमा स्थापित करें पूरे दिन श्री गनेश जी के मंत्र का स्तवन करें संध्या को दुबारा स्नान कर शुद्ध हो जाए श्री गनेश जी के सामने सभी पूजन सामगरी के साथ बैठ जाए विधी विधान से गनेश जी का पूजन करें वस्त्र अर पित करे, चंद्रमा के उदे होने पर चंद्रमा की पूजा कर अर्गे अर्पन करे, उसके बाद गनेश चतुर्थी की कथा अवश्य सुने अत्वा सुनाए, जो, चावल, चीनी, तिलवघी से हवन करे, ततपश्चाद गनेश जी की आर्थी करे, पांच लड़ू प्रसाद क के रूप में बाट दे और शेश पांच अगले दिन ब्रामहन को दान में दे, मार्गशीर्ष महीने का महित्व जानिये, मार्गशीर्ष माह को हिंदू शास्त्रों में सरवाधिक पवित्र महीना माना जाता है, भगवान स्वयम भगवान गीता में कहते है, कि महीनों में मै मार्ग शीर्ष हूँ। इसी महीने से सत्यू का आरंभ माना जाता है। कश्यप रिशी ने भी इसी महीने में कश्मीर की रचना की थी। यह महीना जब तप और ध्यान के लिए सरवायत्तम माना गया है। इस महीने पवित्र नदियों में सनान करना विशेश फलदाई होता इस अवधी को पारंपरिक रूप से आध्यात्मिक नवीनी करन और धार्मिक उत्साह के समय के रूप में देखा जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस महीने के दोरान दैविय उर्जाय विशेश रूप से सुलब होती है और देवता प्रार्थनाओं और अनुष्ठानों के प्रति अधिक ग्रहनशील होते हैं। यह ध्यान, उपवास और तीर थ्यात्रा जैसी आध्यात्मिक प्रथाओं के लिए एक आधर्श समय है। सांस्कृतिक रूप से इस महीने में कई त्योहार और धार्मिक समारोह मनाए जाते हैं। जिनमें से प्रतेक इसका महित्व सम्रिध्धी के साथ होती है। यह महीना आत्म चिंतन, आंतरिक शांती और भक्ति को प्रोथ साहित करता है। जिससे यहन केवल धार्मिक गति विधियों के लिए बलकि वेक्तिगत विकास और परिवर्तन के लिए भी एक समय बन जाता है। जानिये क्यों खास है मार्गशी सत्यूग में देवों ने मार्गशीर्ष की प्रथम्तिति को ही वर्ष प्रारंब किया। मार्गशीर्ष मास में विश्न उसहस्त्र नाम, भगवत गीता और गजेंद्र मोक्ष का पाठ जरूर करे। इस माह में शंक में पवित्र नदी का जल भरें और फिर इसे पूजा स् शांती का वास होता है। मार्गशीर्ष की पूर्णिमा को चंद्रमा की पूजा जरूर करनी चाही। मार्गशीर्ष की पूर्णिमा को ही दत्तात्रे जेंती मनाई जाती है। मार्गशीर्ष माह के लाब जानिये। मार्गशीर्ष में मंगल कारे विशेश फलदाई होते ह इस महीने में श्री कृष्ण की उपासना और पवित्र नदियों में सनान विशेश शुब होता है इस महीने में संतान से समबंधित वर्दान बहुत सल्ता से मिलता है चंदरमा से अम्रित तत्व की प्राप्ति भी होती है और कीर्थन करने का फल अमोग होता है मार्ग शीर्ष में कैसे चमकाई किस्मत इस महीने में नित्य गीता का पाट करे भगवान कृष्ण की ज्यादा से ज्यादा उपासना करे कानहा को तुलसी के पत्तों का भोग लगाएं और उसे प्रसाद की तरह ग्रहें करे पूरे महीने ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करे अगर इस महीने किसी पवित्र नदी में सनान का अफसर मिले तो जरूर करे अगर आप भगवान विश्णु जी एवं भगवान श्री कृष्ण जी की अराधना करते है और अगर आप विश्णु जी एवं भगवान कृष्ण जी के भक्ते है तो कमेंड बाक्स में जे विश्णु देवा, जे श्री कृष्ण, हरियोम तत्सत, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमह लिखनान भूली यहां बताए गए उपाय, लाब, सलाह और कथन आदी सिर्फ माननेता और जांकारियों पर आधारित है यहां यह बताना जरूरी है कि किसी भी माननेता या जांकारी की समाचार Agency of India के द्वारा पुष्टी नहीं की जाती है यहां दी गई जांकारी में नहित जांकारी विभिन माध्यमों, जोतिशियों, पंचांग, प्रवचनों, माननेताओं, धर्मग्रंथों, दंत कथाओं, किम दंतियों आधी से संग्रहित की गई है आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो या आलेक को अंतिम सत्य अत्वा दावा ना माने एवंग अपने विवेक का उप्योग करे समाचार Agency of India पूरी तरह से अंध विश्वास के खिलाफ है किसी भी जानकारी या माननेता को अमल में लाने से पहले संबंधित विशेशगे से सलाह ले अगर आपको समाचार Agency of India में खबरे आधी पसंदा रही हो तो आप इसे लाइक, शेयर व सब्सक्राइब अवश्य करे हम नई जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे तब तक के लिए इजाज़त दीजिए जय हिंद कर दोज़ कर दो दो में में सका रह जड़को में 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 एखाओे विए्ट्स है से अपक्राइब प्रहाराइब तक कर दो को दो कि दो रहां है